हुआ है है वेल्कम टू ही पेंड़नी क्लिनिक मेरा नाम डॉक्टर जीगनेश ठककर है मैं और्थोपेटिक सर्जन हूं लेकिन जब आज पूरे विश्व और हिंदुस्तान में कोरोना की महामारी चल रही है तो हमने ये वीडियो पूरे इंडिया को एज्यूकेट करने के लिए बनाया है और जब तीन में को लोकडाउन खुलेगा तो उसके बाद हमें क्या परेज रखनी है क्या ज्यान रखना है और कैसे एक रिस्पॉंसिबल सिटीजन लगजाबदार नाकली की तरह रहके हमारे देश को जीताना है कोरोना तीन में तक तो जाएगा नहीं कोरोना गोइंग तु स्टे एंड वी हेव टू लिव विट कोरोना लेकिन अगर हम अपने बिहेवियर और लाइफस्टाइल में थोड़ा परिवर्तन करें तो हम इस माहमारी का अच्छी तरह से शामदा कर सकते हैं और इस माहमारी से अपने देश इंडिया को जीता सकते हैं और यही मोका है हम इस देश को जीताने का और इस इंडिया को पूरे देश में अपना नाम अगे रखने का कि हमारा देश कोई भी माहमारी से एक जूट होके दड़ सकता है लेकिन उसके लिए हमें एक अपना बिहेवियर चेंज करना पड़ेगा और हमें अपना एक न्यू नॉर्मल प्रियेट करना पड़ेगा तू फाइट अगेंस्ट कोरोना और उस न्यू बिहेवियर से हम दूसरी भी माहमारी से बच सकते हैं जैसे की कोरोना कैसे फैलता है तो कोरोना है वो एक तो हवा के थ्रू फैलता है तू एरबॉन पार्टिकल्स दूसरा है कि थ्रू वेरियस सर्फेसिस वो अलग-अलग सर दूसरी बोड़ी में में मेंली वो नाक, आँख, कान और मुह से जा सकता है तो हमें जतना प्रोटेक्शन बने उतना मास्क पहनना है गोगल्स पहनना है और सोस्चल डिस्टंसिंग होना है एक दूसरे से दूरी बनाये रखना है और ये दूरी बनाए रखने का ऐसा नहीं कि एक दो महीने का काम है ये छे महीने तक एक साल तक और इतना बनाए रखेंगे उतना हमारा देश दूसरी बिमारी से भी बच सकता है हमें अपने आसपास का एरिया क्लीन रटना है कही पर भी कच्रानी डालना है स्वच इंडिया करना है और हमें अपना इम्मुनिटी बढ़ाना है और immunity बढ़ाने के लिए हमें अच्छा diet लेना है, sunlight में रहना है, proper sanitization, hand washing, proper bathing और fresh air लेना है जब lockdown खुलेगा तो हमें social distancing बनाए रखना है, गर से बाहर निकलने के टाइम मास्क पहन के रखना है वो आप कपड़ेगा पैन सकते है, three ply पैन सकते है, लेकिन उसका proper host करना, गरम पानी से दोना और three ply mask को proper dispose करना बहुत ही जरूरी है, और हमें अपने आख नाख और मुव में कहीं पर touch नहीं करना है, जब हम भाहर से कहीं पर touch करें, और हमें कोई भी surface पर जितना बने उतना touch करना नहीं है, और गर पर आके अपने टेली कंसल्टेशन भी कर सकते हैं, वीडियो कंसल्टेशन भी कर सकते हैं, अगर आपको जरूरत होगी तो डॉक्टर अपने होस्पिटल में या कहीं पर report करने लिए बेजेंगे, बाकि जितना बने उतना घर पे रहना है, अगर घर से बैटके काम हो सकते हैं, तो बाहर नि डॉक्टर और हॉस्पिटल तो क्लीन करते ही है, लेकिन फिर भी वहां से एक दूसरे को इंफेक्शन लगने का चांस है, उनके स्टाफ को लगने का चांस है, डॉक्टर को भी इंफेक्शन लग सकता है, और एक आदमी है वो 45-50 लोगों को इंफेक्ट कर सकता है, और वो 50- 2000 लोगों की इन्टवेक्ट करेंगे ऐसे यह विमारी महामारी बनी हुई है वो हमें एक रिस्पोंसिबल जौबदार नागरिक बनके उस महामारी से अपने देश को बचाना है और हमें वोरियर बनके इस देश को जीताना है अगर हर नागरिक अपना ये रूल्स का पालन करेंगे तो इस देश को आगे आने से कोई नहीं रोख सकता है हमें खुद रिस्पन से लिठानी पड़ेगी और खुद ही देश को जीताना पड़ेगा क्योंकि हम नहीं करेंगे क्या हमें ये चेप नहीं लगेगा ऐसा सुचना एक मुर्पता है तो बने उतना घर पे रहना है वर्क फ्रॉम होम करना है और ऑस्पिटल में माइनर प्रॉब्लों के लिए विजित नहीं करना है और मंदिर बस्चित चर्च कोई भी रिजनल प्लेस पर जाना नहीं है घर पर बैठो पूजा करो जो भी करना है भगवान का नाम लो नमाज पढ़ो घर पर बैठके करो तो घर से भी सुन लेते हैं तो वह सब चीज अवोइड करनी है और कहीं पर जाए तो हैंड सनीटाइजर साथ में रखिए हर आदे गंटे गंटे पर जिससे की आपके हाथ में जो वाइरस आएंगे वह नाश हो जाएंगे तो आप सेफ रह सकते हैं और अपने घर को भी सेफ रख सकते हैं सिर्फ हमें सेफ नहीं रहना है हमारे घरवालों को भी सेफ रखना है पूरी सोसाइटी को भी सेफ रखना है पूरे इंडिया को सेफ है तो अगर हम सेफ रहेंगे तो सब सेफ रहेगा तो यह प्रोटेक्शन स्टार्ट हम से खुद से करना है हम सेफ नहीं दिए तो हमारे घर्वाले इंट्रेक्ट होंगे हम तो इस इस पर वहारी फैल गई इस माहमारी से जीत हासिल करनी है तो आप अगर ये रूल्स फोलो करेंगे और जवाबदार बनेंगे तो इंडिया जीच सकता है और आज हम पहले इंडियन है उसके बाद में हमारा धर्म है और अगर आपको कोई भी सला चाहिए कुछ भी वीडियो कंसल्टेशन टेली सब्सक्राइब कोई भी प्रकार के लिए चाहिए तो आप है वो हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं 9398972323 और हम आपको कोई भी कंसल्टन्ट से एडवाइस या आपके जो प्रॉब्लम है उसका सोलुशन निकाल के देंगे अगर वह नहीं निकल बाता तो आप उस्पिटल करिए और इंडिया को जिताने में अपना योगदान करिए तो इसी के साथ अगर आप ये परेज रखेंगे तो आपको भी नहीं होगा को रोना घरवालों को भी नहीं होगा पूरे देश को नहीं होगा तो अभी जितना हो गया है वह सब न्यूज चैनल देखे एक बार दे देखे दो बार देखे लेकिन पूरे दिन वो देखने से आपकी जीवन में कुछ होने नहीं वाला है आप अपना कुछ अलग सा घर पे बैठके विकास करिए कुछ भी मदब नया सोचिए नया करिए एक्स्ट्रा करी कुदर एक्टिविटी करिए और थोड़ा भी जो काम धर से हो सकता है वो करिए तो आप के देश की एकोनोमी में भी को अपना दे सकते हैं और हमें कि कबीवी कैसे भी कोरुणा से कं इस चलते कोरुणा के सामने को पी साथ में कोरुणा के सामने जीतना थो पड़ए when तो क्यों ना हम आज ही उसकी शुरुआत करें तो इसी के साथ हम ये वीडियो को खतम करते हैं और जितना हो सके उतना आप इस वीडियो को शेयर करिए तो सब को ये माहिती मिले, सब को इन्फोर्मेशन मिले और सब अपना अपना ख्याल रखे तो थेंक यू, जै हिन, जै बारत